दोस्तों, पितृपक्ष के आखिरी दिन को महालया मनाया जाता है। इसे सर्व पितृ अमावस्या भी कहा जाता है। जिन पितरों के मरने की तिथि याद न हो या पता न हो तो सर्व पितृ अमावस्या के दिन उन पितरों का श्राद्ध किया जाता है। ऐसा करने से पितरों की आत्मा तृप्त हो जाती है और वो खुशी खुशी विदा हो जाती है। महालया के दिन से ही दुर्गा पूजा की शुरुआत हो जाती है। ऐसी मान्यता है कि महालया के दिन दुर्गा माँ कैलाश पर्वत से धरती पर आगमन करती हैं और अगले दस दिनों तक यहीं रहती हैं। महालया के दिन ही मूर्तिकार माँ दुर्गा की आंखों को तैयार करते हैं और माँ की प्रतिमा को अंतिम स्वरूप देते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार प्राचीन काल में महिषासुर नाम का एक बहुत ही शक्तिशाली और निर्दयी राक्षस था। उसने तीनों लोकों में अपना आतंक फैला रखा था। देवता भी उसके शक्ति के आगे कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। तब ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने उस अत्याचारी राक्षस महिषासुर के संहार के लिए माँ दुर्गा का सृजन किया। महिषासुर को वरदान मिला था कि कोई भी देवता या मनुष्य उसका वध नहीं कर पाएगा। ऐसा वरदान पाकर महिषासुर राक्षसों का राजा बन गया और देवताओं पर आक्रमण कर दिया। देवता युद्ध हार गए और देवलोक पर महिषासुर का राज्य हो गया। तब सभी देवता भी भगवान विष्णु के साथ मिलकर आदि शक्ति की आराधना करने लगे। आराधना के दौरान ही भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश के साथ साथ सभी देवताओं के शरीर से एक दिव्य रोशनी निकलने लगी और उसी दिव्य रोशनी ने माँ दुर्गा का रूप धारण किया। माँ दुर्गा के इस दिव्य और शक्तिशाली रूप को देखकर देवताओं में एक नई आशा की किरण जागी। शस्त्रों से सुसज्जित माँ दुर्गा ने महिषासुर के साथ नौ दिनों तक भीषण युद्ध करने के बाद दसवें दिन उसका वध कर दिया। तो दोस्तों, आप सभी भी माँ शक्ति अर्थात दुर्गा माँ के पूजा की तैयारियों में पूरी आस्था के साथ जुट जाइए। माँ दुर्गा आप सभी को अपनी असीम कृपा से परिपूर्ण करे। जय माता दी। दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अब तक आपने मेरे चैनल अखंड ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब रेड कलर में जो लिखा हुआ है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको मेरे आने वाले नई वीडियो के अपडेट्स आसानी से मिल सकेंगे।